राधे राधे। devuthani ekadashi 2024 कब है, कब मनाई जाएगी देवउठनी शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि समय, आइए जानते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और आप वीडियो का लाभ उठा पाए। हिंदू धर्म में एकादशी तिथि को माह की सबसे महत्वपूर्ण तिथियों में से एक माना जाता है। कार्तिक माह में devuthani ekadashi का व्रत किया जाता है। इस शुभ तिथि पर भगवान विष्णु की उपासना और व्रत करने का विधान है। मान्यता है कि इस व्रत को करने से भक्त के सभी कार्यों में सफलता प्राप्त होती है और विष्णु जी प्रसन्न होते हैं। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को devuthani ekadashi व्रत करने का विधान है। इस दिन जगत के पालनहार भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की पूजा अर्चना की जाती है। साथ ही प्रिय चीज़ों का भोग भी लगाया जाता है। सभी एकादशी तिथियों में से devuthani ekadashi को बेहद ही महत्वपूर्ण माना जाता है। मान्यता है कि इस दिन सच्चे मन से उपासना करने से भक्त को विष्णु जी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और घर में सुख समृद्धि का भी वास होता है। क्या आप जानते हैं devuthani ekadashi का पर्व क्यों मनाया जाता है? अगर नहीं पता तो आइए आपको बताते हैं इसके बारे में। devuthani ekadashi का धार्मिक महत्व। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी से भगवान विष्णु चार माह महीने के योग निद्रा से जागते हैं, इसलिए इस दिन devuthani ekadashi का पर्व मनाया जाता है। इस दिन से शुभ और मांगलिक कार्य शुरू होते हैं। इस शुभ तिथि का भक्त व्रत करते हैं और विधि पूर्वक भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करते हैं। साथ ही विशेष चीज़ों का भी दान करते हैं। मान्यता है कि इस दिन एकादशी व्रत करने से भक्त के सभी तरह के पापों से छुटकारा मिलता है, साथ ही शुभ फल की प्राप्ति भी होती है। devuthani ekadashi शुभ मुहूर्त टाइम कब है, तारीख, सही तारीख, आइए जानते हैं इसके बारे में। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि की शुरुआत 11 नवंबर को संध्या काल छः बजकर छप्पन मिनट पर होगी। वहीं इसका समापन 12 नवंबर को संध्या काल चार बजकर चार मिनट पर होगा। इस प्रकार 12 नवंबर को devuthani ekadashi का एकादशी, इसके अगले दिन तुलसी विवाह का पर्व भी मनाया जाएगा। एकादशी व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त इस प्रकार से है। devuthani ekadashi का व्रत पारण 13 नवंबर को सुबह छः बजकर बयालीस मिनट से लेकर आठ बजकर इक्यावन मिनट के मध्य पारण कर सकते हो आप सभी। अगर आज का वीडियो आप सभी को पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि हमारा मनोबल भी बढ़ा रहे और आप सभी के बीच में मैं ऐसी छोटी छोटी जानकारियाँ लेकर आती रहूँ। एक प्यारा सा कमेंट और एक प्यारा सा लाइक ज़रूर करें। राधे राधे।